माग महात्मे का चौद्वा अध्याए कार्त वीरेजी बोले की हे विप्रश्रेष्ट किस प्रकार एक वैश्यम मागस्नान के पुन्ने से पापों से मुक्त होकर दूसरे के साथ स्वर्ग को कया सो मुझसे कहिए तब दत्तात्रेजी कहने लगे की जल स्वभाव से ही उच्वल, निर्मल, शुद, मलनाशक और पापों को धोने वाला है जल सब प्राणियों का पोशन करने वाला है ऐसा वेदों ने कहा है मकर के सूरे माग मास में गौ के पैर दूबने योग के जल से भी स्वर्ग को प्राप्त होता है यदि सारा मास स्नान करने से आशक्त हो तो तीन दिन ही स्नान करने से पापों का नाश होता है जो वेक्ती थोड़ा ही दान करे वेह भी धनी और दिरगायू होता है पाँच दिन सनान करने से चंद्रमा के सद्रश्यो भायमान होता है इसलिए अपना शुप चाहने वालों को माग से बाहर सनान करना चाहिए अब माग में सनान करने वालों के नियम कहता हूँ अधिक भोजन का उपयोग नहीं करना चाहिए भूमी पर सोना चाहिए भगवान की त्रिकाल पूजा करनी चाहिए इंधन, वस्त्र, कंबल, जूता, कुमकुम, घृत, तेल, कपास, रुई, वस्त्र तथा अन का दान करना च चाहिए दूसरे की अगनी न तपे भ्रामबनों को भोजन कराएं और उनको दक्षिना दें तता एकाजशी के नियम से माग सनान का उद्यापन करें भगवान से प्रातना करें कि हे देव इन सनान का मुझको यथोक्त फल दीजिए मौन रहकर मंत्र का उच्चारन करें फिर भगवान का स्मर्ण करें जो मनुशेशरी गंगा जी में माग में सनान करते हैं वे चार हजार युग तक स्वर्ग से नहीं किरते जो कोई माग मास में गंगा और यमना का सनान करता है वहे प्रती दिन हजार कपिला गौ के दान का फल पाता है यहां पर माग महात्मे का चौ spiritual values को सब्सक्राइब करें धन्यवाद